तो आज गया से स्टेट का आपन सेकंड लेक्चर चालू करते हैं बीच में थोड़ा यवदान आ गया था क्योंकि जो अपने ऑपरेटर से रहे हैं वो बीमार हो गए थे कई समस्यां आती हैं जब कोई नया काम चालू करते हैं तो हलागी बहतर प्रियास किया जाएगा सब कुछ अच्छा करने की कोशिस की जाएगी देखते हैं क्या रहता है क्या नहीं रहता है तो आप दोड़ा ध्यान से सुनिए आज का जो टॉपिक है उससे अगला आगे जो टॉपिक पढ़ रहे हैं यह टॉपिक है जो गैस है उसे किन के द्वारा करेक्टराइज्ट किया जाता है कौन सी ऐसी चीजे है जो हमें गैस के बारे में जानना जरूरी होती है किसी भी सिलेंडर में हमें गैस दिया हो किसी भी अमाउंट में हमें गैस दिया हो तो हमें उसके बारे में 2-4 चीजे हैं जिनके बारे में पता होना चाहिए तो guess किसके द्वारा characterized की जाती है guess are characterized by किसके द्वारा characterized की जाती है manly char thing वो सारी चीज़ा है लेकिन जो manly है वो बारे में physical के point of view से जो पहली चीज है वो amount हमें पता होना चाहिए guess का दूसरी चीज है उस gas का मुझे temperature पता होना चाहिए तीसरी जो चीज है उस gas का मुझे volume पता होना चाहिए जो चोथी चीज है उस gas का मुझे pressure पता होना चाहिए इसको मैं बोलूँगा मात्रा इसको मैं बोलूँगा ताप इसे मैं बोलूँगा आइतन और इसे बहुलूँगा दम तो आप e-cake को हम उठाएंगे और उनके बारे में basic जानकारी हमें पता होनी चाहिए तो सबसे पहले हम उठा लेते हैं amount को सबसे पहले मैं amount की बात करता हूँ मात्रा की बात करता हूँ तो आप इसको गोर से देखिए जो मात्रा है वो किसी भी gas की हम जितने भी equation करेंगे जहां भी use होगा तो हमें मात्रा जो है वो moles में given होनी चाहिए या फिर मुझे mass given है तो मुझे उसके molar mass से divide करके उसका जो molar item है molar द्रविमान है उससे उसको divide करके भार अगर मुझे दिया हुआ है तो मैं उसे molar द्रविमान से divide कर दूँगा और molar द्रविमान से divide करके मैं उसमें से moles निकाल लूँगा तो जो amount of gas है can be specified by the moles gas की मात्रा moles में दी जा सकती है amount of gas can be specified by the moles अब अगला जो point है अब मैं आता हूँ दूसरे point पे और वो point है temperature दूसरा जो point है वो है temperature जिसे हम तापमान कहते हैं तापमान आपको problem में तीन तरीके से दिया जा सकता है mainly तापमान आपको Kelvin में दिया जा सकता है तापमान आपको degree centigrade में दिया जा सकता है तापमान आपको degree Fahrenheit में दिया जा सकता है तो जब आपको Kelvin में दिया जाएगा जब आपको Fahrenheit में दिया जाएगा जब आपको Degree Centigrade में दिया जाएगा तो सारे के सारे मान आपको Kelvin में Convert कर लेने हैं क्योंकि हमें जितना भी Temperature यूज करना है Gas की Calculation में वो Kelvin में यूज करना है आगे देखिए आप तो कैसे करेंगे इसके पहले एक छूटा सा आइडिया आपके दिमाग में होना चाहिए तभी वो Formula आपके याद रहेगा अगर मैं किसी भी Body A है ध्यान लखना इस बात का Body A है इसका Temperature है 0 Degree Centigrade ठेका जी एक B Body है इसका जो Temperature है वो है 100 Degree Centigrade तो आप एक बात ध्यान लखना कि इस A Body का और इस B Body का Kelvin में Temperature होगा 273 Kelvin 0 Degree Centigrade पे और यहाँ पर उसमें 100 जोड देंगे और यहाँ पर होगा 373 Kelvin ठीका जी उसके बाद में फॉरेन हाइट में अगर मैं बात करूँ तो फॉरेन हाइट में 0 Degree Centigrade पर जो Temperature होगा वो होगा 32 Degree फॉरेन हाइट ठीका जी कितना होगा 32 Degree फॉरेन हाइट और यहाँ पर कितना होगा यह मैं अभी बता देता हूँ देखो इसमे और इसमे जो Difference है वो 100 का है ठीका जी और इसमे और इसमे जो Difference है वो भी 100 का है लेकिन इसमे और इसमे जो Difference है वो आता है 180 का Difference 180 का Difference आता है इसका मतला यहाँ जो Temperature होगा वो Temperature होगा 32 add कर दो 180 में 180 में अगर मैं 32 add करता हूँ तो ये आ जाएगा 20 add किया पहले तो 200 हो गया 200 में फिर 12 add किया तो 212 degree for a night ठीक है जी? तो ये होगा इसके बाद आप देखिए अगर मैं याँ formula in में interrelation plot करता हूँ थोड़ा idea आप रखना यहाँ important चीज ये है starting point और change यहाँ important point ये है important जो data है वो ये है तो इसमें जो interrelation आएगा वो interrelation देखो कैसे आएगा कि हमने 0 से start किया और 100 तक गए तो 100 का change आया हमने फिर 273 से start किया 373 तक गए तो 100 का change आया लेकिन 4 and night में 180 का change आया 180 का बनलब जब 273 था तब तो ये 32 foreign height था और जब ये 373 हो गया तो ये 212 degree centigrade हो गया तो इसमें ये थोड़ा सा math है लेकिन उसमें mathematics में हम नहीं जाएंगे तो इस formula को आप कैसे याद रख सकते हो interrelation जो है कि degree centigrade में जो भी आपको temperature दिया हुआ हो T degree centigrade में आप उसमें से 0 degree centigrade माइनस कर देंगे और उसे 100 से डिवाइड कर देंगे ठीक है जी? मतलब 0 निकालना मतलब कुछ नहीं निकालना आपको T degree centigrade में रख रहा है उसके बाद में आपको Kelvin में convert करना है तो Kelvin में आप क्या करेंगे जो भी आपको temperature Kelvin में दिया हुआ है उसमें से आप 273 माइनस करेंगे और आप 100 से डिवाइड कर देंगे समद में आ रहा होगा कौन सा डेटा ले रहा हूँ? उसके बाद में आप क्या करेंगे Fahrenheit में जो भी temperature आपको दिया हुआ है उसमें से 32 माइनस करेंगे और उसे 180 से डिवाइड कर देंगे यह आपको temperature में interchange करना है और आपको last में जो भी temperature दिया हुआ है उसको Kelvin में convert करना है ज्यादा deep में नहीं जाएंगे problem में इतना काम सल जाएगा तुमारा उसके बाद number 3 आता है यह भी विशेज ध्यान देनी वाली बात है number 3 आता है आपका volume यहाँ थोड़ा सा student bald हो जाता है थोड़ा सा problem में puzzled हो जाता है तो इससे panic बिलकुल नहीं होना है इसको ध्यान से देखो आपसे easy going हो जाएगा बस आप सबसे पहले दो चीज याद करके रखिए कि एक decimeter cube बराबर होता है एक liter और एक centimeter cube बराबर होता है एक ml यह आप MTA relation थोड़ा ध्यान में रखें ठीक है जी अब देखिए volume को हम किस-किस में रिपरजन कर सकते हैं volume को हम ml में रिपरजन कर सकते हैं volume को हम liter में रिपरजन कर सकते हैं volume को हम centimeter cube में रिपरजन कर सकते हैं volume को हम meter cube में रिपरजन कर सकते हैं volume को हम millimeter cube में रिपरजन कर सकते हैं यह सारी चीजे तो हम उनको step by step लिखेंगे हम इसको liter में convert कर सकते हैं हम इसकोban L में convert कर सकते हैं, हम इसको cm में convert कर सकते हैं, और cm2 में, ठीक हैज? आप जानते हैं ना लंबाही गुना चोड़ए गुना उचा हैं से हम निकालते हैं, cm3 में, mm3 में, हम इन чиνज कर सकते हैं, या और भी जो हो उसमें हम छेंज कर सकते हैं, तो इसके relation जो निकालना है ये बड़ी important बात है तो आप इसका relation निकालने का simple सा फंडा है आप पहले ये वाले relation याद रखिए direct देखो 1 decimeter cube is close to 1 ml और 1 centimeter cube is close to 1 ml अब इसको interchange कैसे करते हैं आपस में इस पे आते हैं थोड़ा तो इसको interchange करने के लिए देखिए आप भ्यान से देखो 1 ml is close to 1 centimeter cube आप ऐसे लिख सकते हैं 1 ml is close to 1 centimeter into 1 centimeter into 1 centimeter इसको ऐसे लिखा जा सकते हैं क्यों? अब आप क्या सोचते हैं कि मुझे इसे 1 centimeter cube में और liter में relation देना है तो मैं पहला relation लेके आता हूँ देखो कैसे मैंने सोच लिया कि मैं liter वर्से centimeter cube relation लेके आता हूँ तो आप क्या करेंगे? याद रखने की जुरुत नहीं है याद रखने से दिमाग में बोज़ बढ़ता है पजल्ट हो जाता है तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले 1 ml को आप liter में convert करिए तो liter में convert करने के लिए तरनुदा पावर माइनस 3 liter सिंपल सी बात है क्यों? क्योंकि एक लिटर में 1000 ml होता है 1000 ml होता है तो इसको ध्यान से देखते रहिया तरनुदा पावर माइनस 3 liter centimeter cube simple सी बात है अगला relation अगर मुझी चाहिए देखो ध्यान से 1 meter में 10 decimeter होता है या फिर मैं ऐसे लिख सकता हूँ 1 decimeter में 10 की heart minus 1 meter होता है similarly 100 centimeter में 1 meter होता है 100 centimeter में 1 meter होता है या फिर मैं sorry या फिर मैं ऐसे करूँ देखो मैं क्या कर सकता हूँ या फिर मैं ऐसे करूँ कि 1 meter में 100 centimeter होता है तो 1 centimeter में कितना meter होगा 10 the power minus 2 meter होगा क्यों जी अब आप देखते जाओ 1 meter में 1000 mm होता है मिली मिटर या फिर मैं बोलूँ 1 millimeter में 10 the power minus 3 meter होता है यह simple सी यह actually ज़्यादा ज़रूत नहीं है लेकिन यह उन बच्चों के लिए ज़रूरी है जिनका basic बहुत कमजोर है उसके लिए ज़रूरी है तो ध्यान से देखते जाओआ तो अब मैं interchange करता हूँ आप relation निकाल सकते है पहला relation मैंने दिया लिटर और centimeter cube के बीच में अगला relation देखो मैं इधर लेके आता हूँ आप बनाते रहे न कोपी में अब relation जो मैं लेके आ रहा हूँ वो मैं लेके आ रहा हूँ लिटर वर्सिज millimeter cube ठीक है जी तो देखो कैसे लाएंगे सबसे पहले मैं लेकूँ एक ml माइंटर देखो तरीके और भी बहुत सारे हो सकते हैं ये simple तरीका है average बच्चा आराम से कर लेगा एक ml इसको स्टू 1 centimeter cube सबसे बड़ी बात अब आप ये देखिए कि इसको तुम्हें डारेक्ट लेक्ट हूँ तैनुदा पावर माइनस 3 लिटर कोई दिक्कत आगे देखिए अब इसको मैं कैसे लिखूँगा 1 centimeter into 1 centimeter into 1 centimeter getting my point अब आगे देखो अब मैं क्या करो मुझे इसको तो मैंने लिटर में बदल लिया अब इसको मुझे millimeter cube में बदलना है तो आप इधर देखिए एक meter अभी centimeter है तो centimeter का relation देखिए एक centimeter में 10 की हाथ minus 2 meter होता है मतलब एक millimeter में 10 की हाथ minus 3 meter होता है आप ये देखिए ये relation यहाँ से बनता है centimeter को millimeter में कैसे convert किया 100 centimeter बराबर 1000 millimeter 20 से 20 काण दो मतलब एक centimeter में 10 millimeter आ गया ये आप general idea भी लगा सकते हो दिमाग से ये तो इतना बताने की ज़रूद भी नहीं है आप simple idea भी लगा सकते हो साब एक meter में 100 होता है एक meter में 1000 होता है तो आपस में 10 हो गया ठीक है जी तो आप ये देखिए मैं इसे लिख सकता हूँ 10 millimeter into 10 millimeter into 10 millimeter getting my point ठीक है जी तो यहाँ से ये आ गया 10 to the power minus 3 liter is equals to 10 10 10 ठीक है जी 10 10 to the power 3 millimeter 10 to the power minus 3 liter अब ये उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा तो 1 liter is equals to 10 to the power 6 millimeter चलो जी दूसरी जो बात है तो दूसरा relation हमने ये दिया तो आप इसे बहुत सारे relation दे सकते हो अगली बात आप क्या ध्यान रखेंगे यहाँ से एक चीज आपको समझ में आई क्या समझ में आई देखिए 1 mm बराबर 10 centimeter उल्टा लेग दिया मैंने देखो इसमें सबसे जो बड़ा है वो मिटर में लेता हूँ एक मिटर में 100 centimeter 1000 millimeter क्या जी यही है और एक relation बीच में छूट गया एक मिटर में 10 decimeter ठीक है जी तो अब आप ध्यान से सुनिए इसी को देख करके मुझे लिखना है एक मिटर क्यूब बराबर क्या होगा 10 to the power 3 decimeter क्यूब ठीक है जी और यह कितना होता है अगर आपने याद रखा हो तो यह एक लेटर होता है हाँ आपको इसमें खिलाडी होना चाहिए बिल्कुल आगे देखो अब मैं कितना करूँगा 100 गुणा 100 गुणा 100 तो 10 to the power 6 cm3 बोलो समथ में आए आगे देखिए आगे मैं लेखूँगा 1 meter cube इसको स्टो इसको 3 बाद तो 10 to the power 9 meter cube आए बोलो समथ में आता है तो इस तरह से आप इने solo कर सकता हो तो पहला हमारा हो गया amount दूसरा हमारा हो गया temperature और तीसरा हमारा हो गया volume अब number आता है pressure का ये भी बड़ा important part है इसे भी हम समझेंगे तो ये सारा आप बना लीजिए copy के अंदर और मैं अब इसको साफ करने जा रहा हूँ अब pause करके इसे बना सकते हैं तो pressure की जब मैं बात करूँ तो इसमें हम दो चीज़ देखेंगे कि इसकी जो MKS unit है जो CGA unit है pressure क्या होता है सब इसकी बात करेंगे तो जो pressure है ध्यान से सुनिए pressure को मैं कहूंगा unit area में लगने वाला force pressure क्या होता है unit area में लगने वाला force मतला 216 रफल पर जो बल लगता है उसे दाब कहते हैं तो इसको समझो आप ध्यान से क्या समझेंगे दाब हो गया इसकी जो MKS unit है और जो CGS unit है अगर मैं MKS unit की बात करूँ तो होगी newton for force for newton और area for meter square area चेत्रफल area को हम चेत्रफल देख रहा है लंबाई गुना चोड़ाई और ये है बल force ठीक है जी तो newton प्रती meter square हो गया इसको हम chemistry में pascal term यूज करते है pascal जिसे हम short में PA से दिखाएंगे तो newton per meter square को हम pascal से denote करेंगे और CGS में आप जानते हैं इसे कैसे convert करना है तो newton for dyne हो गया dyne per centimeter square ये चीजे हो गए तो ये इसका MKS इनट हो गया ये CGS इनट हो गया अब दाव के बारे में आगे बात करते हैं देखो दाव जो है आपके उपर पूरी body by temp दाव लग रहा है प्रेशर लग रहा है ये जो atmosphere है ये प्रेशर लगा रहा है लेकिन हमें feel क्यों नहीं हो रहा feel इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि हमारे अंदर ज़्यादा pressure है अंदर से जो outer भार की जो जैसे मानलो कोई piston है उस piston के उपर internal pressure लग रहा हो और external pressure कम हो external pressure और P internal तो P internal ज़्यादा हो तो ये ही तो dominant होगा ये तो feel होगा ही नहीं क्योंकि net जो दाब है वो बाहर की हो रहाएगा इस वज़े से अब आगे बढ़ते हैं देखिए द्यान से तो ये newton पर meter square हो गया और ये हो गया dine पर centimeter square अब आगे देखो दाब की क्या-क्या बाते हैं तो दाब को हम atmosphere के रूप में भी major करते हैं मतलब एक atmosphere अगर जैसे खुला पात रहे तो ATM atmosphere उस पर कितना दाब लगाता है कितना pressure लगाता है मैं उसे 1 ATM कहता हूँ और इसको major करने के बहुत सारे तरीके होंगे उसके आधार पे इसकी unit बनी हुई है ये बड़ी important बात है इसको समझे ना आप दाब को कैसे कैसे major किया जा सकता है उसको major करने के लिए बहुत सारे तरीके मने हुए है उन तरीकों के आधार पे उसकी units है तो पहला तरीका मैंने बताया कि दाब को atmosphere के रूप में आपा जाता है तो atmosphere जितना दाब डालता है जितना अब देखो unit area बोला है unit area मतलब pressure में unit area अगर आ गया है force अगर लग रहा है तो वहाँ उसका area का मतलब नहीं है area का importance खतम हो गई तो आप यह देखिए एक ATM जो वातावन जितना दाब लगाता है इसको हम कैसे कैसे नाप सकते है 76 cm of HG अभी आप याद कर लो यह कैसे आता है यह 2 minute का काम है यह हम बता देगे दूसरा इसको cm को अगल mm में convert करें तो 760 mm of HG एक और होता है 760 TOR के रूप में भी आप इसे नाप सकते है एक और होता है एक ATM इसको स्टो 1.01325 इंटो तरनोंदा पावर 5 न्यूटन पर मिटर स्कॉयर या फिर मैं इसे पास्कल भी बोल सकता हूँ इसे और कैसे लिखा जा सकता है मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ 101.325 101.325 इंटो देखिए मैंने यहां से कितने 10 चुराएं है 1 और 2 तो यह कितना हो गया 10 अदो पावर 3 10 अदो पावर 3 पास्कल यह मैंने इसलिए लिखा वो देखिया आप समझ जाएंगे अगर मैं इसे किलो पास्कल में करणवर्ट करूँ तो 1000 से डिवाइड करूँगा 01325 बार बार आपने हमने कहां सुना था बार हमने सुना था कि NCRT में जब STP NTP लेता है तो वहां पर जो प्रेशर लेता है 1 ATM की जगे 1 बार लेता है यह वहां पर था भाला कि हम आगे जगे 1 ATM यह उसको मान लेते हैं तो यह सारा इसका Conversion था अब इसमें जो है अब क्योसन आएगा आपको Convert करना है थोड़ा मैं हिंट दे देता हूँ कैसे Convert होगा कि फाला को ATM में Convert करना है तो क्योसन लिखो क्योसन लिखिए क्योसन है Convert into ATM The Given Pressures तो जो प्रेशर आपको गीवन है फालो दी तो जो गीवन प्रेशर है उनको आपको ATM में Convert करना है पहला सवाल है 190 mm of Hg 190 mm of Hg तो mm में मुझे ये वाला डेटा दिया हुआ है तो मैं क्या करूँ हुआ ATM में Convert करने के लिए 190 upon 760 mm of Hg नहीं होगा अब ये ATM में Convert हो जाएगा दूसरा जो सवाल है ये दिया हुआ है आपको 202.65 किलो पासकल 202.65 किलो पासकल तो आप देख रहे होंगे किलो पासकल में हमारे पास ये डाटा है तो हम क्या करेंगे 202.65 इसको डिवाइड कर देंगे किलो पासकल वाले डाटा से 101.325 तो लगबग 2 ATM आगया तीसरा सवाल जो है वो देखिए कितने को ATM में करणवर्ट करना है ये है 3800 तोर इसको हमें ATM में करणवर्ट करना है तो 3800 तोर को मैं ATM में कैसे करणवर्ट करूँगा तो ये देखो तोर वाला रेलेशन लिया हो 760 तो मैं इसको डिवाइड कर दूँगा 760 तोर 760 से तो ये ATM में कनवर्ट हो जाएगा तो हम इसको अलग से लिख देते हैं कि 3800 डिवाइड बाई 760 तो 10 से 10 कट गया आगे आप सोल कर दो तो ये आपका ATM में प्रेशर आ जाएगा Simple Simple Calculations है नमबर 4 नमबर 4 इसने दिया है 57 सेंटीमिटर हाँ जी 57 सेंटीमिटर ओफ हजी देखू कई बार ये भी नहीं लिखा हो तो के विल 57 सेंटीमिटर लिख देगा जैसे मानलो दाब को वो बोलेगा कि 190 mm तो आप समझ जाएए वो 190 mm ओफ हजी है जोरी नहीं है कि वो 57 सेंटीमिटर ओफ हजी लिखे क्योंकि प्रेशर में सेंटीमिटर का रॉल नहीं है प्रेशर में सेंटीमिटर तो थोड़ी नाप सकते है प्रेशर को प्रेशर को तो न्यूटन पर मिटर स्कोर है डाइन पर यह 76 से मैं डिवाइड करूँगा वैई 1 ATM में जितने वैल्यू होते हैं उन वैल्यूस को उससे डिवाइड कर दो वो ATM में कनवर्ट हो जाएगी तो यहां से 3Y4 के आप रोक्स आ गया है और इस तरह से यह सारा सोल हो जाएगा तो इस तरह से जितने कनवर्जन है हाला कि मौल कॉंसट में हमने बहुत किए हैं सारे सवार अच्छा मैं गयास सेट में वो क्योस नहीं करवाऊंगा जो मैंने मौल में बहुत बार बार चिक-चिक कर वाएं हैं आपको कम से कम बिड आइसों उसे उपर क्योशन करवाए मौल में अलग-अलग और एक क्योशन में कम से कम 10–10–20.. मैंने आपको टैबलवाले क्युशन करवाए है मतलाव अगर देखा जाए तो 1000 क्योशन है मौल वाले citCr test, तो कोई दिक्षण नहीं है अगला टोपिक आएगा धन्यवाई